2021 था जब OnePlus Nord 2 market के अंदर आया था। उसके बाद जो है पूरे पूरे 2022 के अंदर OnePlus Nord series के अंदर कोई ज़्यादा अपडेट वगैरह नहीं हुआ। इन्होंने बस OnePlus Nord 2 का जो है वो T variant release करा, OnePlus Nord 2T, जो कि अभी भी टू बी ऑनेस्ट काफ़ी ज़्यादा केपेबल और काफ़ी ज़्यादा अच्छा वाला स्मार्टफोन है। लेकिन अब जो है वो फाइनली OnePlus Nord 3 आने वाला है मार्केट के अंदर। और मुझको पता है ये वाली बातें जो है वो काफ़ी ज़्यादा लंबे टाइम से चल रही हैं, लेकिन अब जो है वो लिटरली OnePlus की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जो है वो लिस्टिंग लीक हो चुकी है और यहाँ तक कि कोड के अंदर भी जो है वो अपन OnePlus Nord 3 का नाम देख सकते हैं। और कमाल की बात यह है कि जो कि मैंने पहले वाली वीडियो में मेंशन करा था, जो कि मैंने OnePlus Nord 3 की बनाई थी कि ये वाला फोन जो है वो एक तरीके से रीब्रांडेड वर्जन होएगा OnePlus Ace 2V का, जो कि चाइना के अंदर जो है वो पहले लॉन्च हो चुका है। तो बेसिकली अपने पास एक पूरा पूरा फ्रेमवर्क है, पूरा का पूरा जो है वो स्पेसिफिकेशन ऑलरेडी इस वाले स्मार्टफोन के बाहर है। ये स्मार्टफोन जो है वो लगभग 30,000 के ब्रैकेट के अंदर जो है वो रिलीज होएगा। हो सकता है कि 30,000 से सस्ता भी रिलीज हो जाए, लेकिन 30,000 तो लेके चलो ही सही। और अगर अपनी जो है वो किस्मत थोड़ी सी बदकिस्मत निकली तो फिर अपने को जो है वो 35,000 तक जो है वो देखने को मिल सकता है। और मेरे ख्याल से जब तक ये वाला स्मार्टफोन रिलीज होएगा, इसकी जो ऑफिशियल कोई रिलीज डेट नहीं आई है ऑब्वियसली, लेकिन फिर भी काफी ज़्यादा लोग जो है वो बोल रहे हैं क्योंकि वेबसाइट्स के ऊपर लीक हो रहा है स्मार्टफोन, तो लगभग 1 से 2 महीने के अंदर रिलीज होता है। तो हो सकता है कि जून के एंड तक जो है वो अपने को ये वाला स्मार्टफोन देखने को मिल जाए। और ऐसा भी हो सकता है कि अपने नए नवेले Pixel 7a की प्राइस भी जो है वो डिस्काउंट्स वगैरह पे लग के जो है वो 35 से 30 हज़ार तक जो है वो पहुंच जाए। अब ये वाला स्मार्टफोन जो है वो बहुत ज़्यादा महंगा मिल रहा है, मतलब इतना ज़्यादा महंगा जो है वो नहीं होना चाहिए था इस वाले स्मार्टफोन को। बट गूगल के स्मार्टफोन की वाली बात रहती है, ये जो है वो शुरुआत में बहुत ज़्यादा महंगे रिलीज होते हैं, लेकिन धीरे धीरे करके जो है वो सस्ते हो ही जाते हैं। तो 30,000 के ब्रैकेट के अंदर ये 2-3 स्मार्टफोन्स को जो है वो भयंकर बड़ी टक्कर देगा। एक अपना Google Pixel 6a है, एक Google Pixel 7a अगर इसकी प्राइस जो है वो कम हो जाती है, और साथ ही साथ Nothing Phone 1। And to be really honest, Oxygen OS के रहते हुए जो है वो उनके यूजर इंटरफेस के अंदर उनसे मुकाबला जो है वो नहीं कर सकता, लेकिन इसके स्पेसिफिकेशंस जो है वो काफी ज्यादा ताकतवर रहने वाले हैं। यहाँ पे लीड स्पेसिफिकेशन के अंदर इसके अंदर जो है वो Dimensity 9000 आ रहा है, वही का वही प्रोसेसर जो कि अपने को जो है वो OnePlus Pad के अंदर देखने को मिला था, और ये जो है वाकई में काफी ज्यादा ताकतवर प्रोसेसर है, इसमें कोई सी भी दो राय वाली बात नहीं है। यहाँ पे अगर डायरेक्टली Snapdragon 8 Generation 1 से कंपेयर करूं तो ये जो है वो काफी ज्यादा शानदार वाला टक्कर देता है उसको, मतलब लिटरली Snapdragon 8 Generation 1 से जो है वो आगे ही निकल रहा है। और ये जो है वो फ्लैगशिप प्रोसेसर था पिछले साल का, तो नहीं सिर्फ उसके बराबरी तक पहुंचना बल्कि उससे आगे निकलना, ये अपने आप में जो है वो काफी ज्यादा काबिल तारीफ बात है। एंड then अगर मैं इसको कंपेयर करूं Snapdragon 8 Generation 2 से, जो कि अभी का जो है वो फ्लैगशिप प्रोसेसर है, तो ये जो है वो मात्र 5 पॉइंट जो है वो उससे पीछे रहता है। मतलब इसका ओवरऑल स्कोर जो आ रहा है वो है 96 और Dimensity 9000 का स्कोर जो है वो 91 आ रहा है। और Snapdragon 8 Generation 2 जो है वो बहुत ज्यादा महंगे स्मार्टफोन्स में आता है, जैसे कि Samsung Galaxy S23 Ultra या फिर OnePlus 11, जो कि OnePlus Nord 3 के प्राइस टैग से जो है वो लिटरली डबल के अंदर जो है वो बिक रहा है। तो यहाँ पे इतनी भयंकर वाली परफॉर्मेंस अपने को MediaTek की तरफ से देखने को मिल रही है Dimensity 9000 के अंदर। बात करूं ओवरऑल फोन के रेंडर्स की, तो फोन के रेंडर्स भी जो है वो काफी ज्यादा सुंदर लगते हैं, जैसे कि आप लोगों ने देख लिया। यहाँ पे जो है वो अलर्ट स्लाइडर भी आपको देखने को मिल रहा है और फोन जो है वो ओवरऑल प्यारा ही लग रहा है।
अच्छे मटेरियल्स का ही बना हुआ है। यहाँ पे आपको जो है वो काफ़ी ज़्यादा शानदार वाली डिस्प्ले जो है वो आगे की तरफ देखने को मिलती है, जिसमें 120 हर्ट्ज का सपोर्ट जो है वो आ रहा है। And this is going to be a 1.5K AMOLED panel, AMOLED display 120 hertz के साथ में, और उसके साथ में जो है वो आपको 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल रही है, जिसके अंदर आपको 80 वॉट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट जो है वो देखने को मिलेगा। OnePlus को सुपर वूक चार्जिंग जो है वो कहता है। यहाँ पे कुछ लीक्स के अंदर ये भी जो है वो आ रहा है कि OnePlus Nord 3 जो है वो आपको 12 GB तक की रैम जो है वो ऑफर करेगा, लेकिन वो जो है वो ऑब्वियसली 30,000 के बजट के अंदर नहीं रहेगी, वो आराम से 35,000 तक जो है वो जाएगा, और उसके साथ साथ 256 GB की ऑन बोर्ड स्टोरेज। इसका पीछे वाला कैमरा जो है वो 64 मेगापिक्सल का रहेगा और 8 मेगापिक्सल का सेकेंडरी सेंसर रहेगा और 2 मेगापिक्सल का रियर कैमरा भी रहेगा पीछे की तरफ। 16 मेगापिक्सल का कैमरा जो है वो आगे की तरफ रहेगा सेल्फीज वगैरह के लिए। एंड 2023 के अंदर फाइनली अपने को OnePlus Nord 3 देखने को मिलेगा, जिसका वेट जो है वो लोग काफी ज्यादा टाइम से कर रहे थे। मतलब पिछले साल इस वाला स्मार्टफोन रिलीज हो जाना चाहिए था, लेकिन ये जो है वो लगातार करके डिले करता जा रहा था और अब जो है वो फाइनली आने वाला है। लगभग जून के अंदर जो है वो रिलीज हो जाएगा, 30,000 के सेगमेंट में जो है वो रहेगा। एंड टू बी ऑनेस्ट, अगर आप सोच रहे हो प्लान करने की, या फिर आपको कोई मिलने जुलने वाला सोच रहा है इस वाले स्मार्टफोन को लेने की, या फिर 30,000 के बजट के अंदर कोई सा भी स्मार्टफोन लेने की, तो थोड़ा सा वेट कर लो, क्योंकि ये वाकई में काफ़ी ज़्यादा काबिल तारीफ स्मार्टफोन रहेगा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। लाइक करना इस वाली वीडियो को, सब्सक्राइब करना। This is mister Shankar, जय हिंद।